हे गाइस देखो टाटा मोटर और मैरिको मतलब काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर दिखाया है ये दोनों स्टॉक ने। टाटा मोटर में काफ़ी लोगों ने पैसा लगा रखा है। देखो ग्रुप की तरफ से, टाटा ग्रुप की तरफ से ये खबर आ चुकी है, पहले ही आ चुकी थी कि ये आने वाले पाँच सालों में बहुत सारे ईवी लॉन्च कर देंगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च कर देंगे। और भाई उसमें हो रही थी एक प्रॉब्लम कि भाई बैटरी हमारे इंडिया में है ही नहीं, प्रॉब्लम ये था। तो भाई टाटा केमिकल जो कंपनी है ये बैटरी बनाती है, रिसाइकल भी करती है, दोनों काम करती है। और ये जो टाटा मोटर के साथ एक और कंपनी जुड़ी हुई है जिसका नाम है टाटा इलेक्सी, ये सारा टेक्नोलॉजी, इनोवेशन, डेवलपमेंट, डिज़ाइन सब कुछ करके देती है टाटा मोटर को, सारा काम करके देती है। और टाटा इलेक्सी ने बहुत तगड़ा रिटर्न निकाल के दिया है, साथ में टाटा केमिकल ने भी। सोच लीजिए ये सारे कंपनी आपस में जुड़ के काम करते हैं। और आज के डेट का रिटर्न तो आप देख सकते हो पाँच परसेंट का रिटर्न है, बहुत अच्छा खासा देखने को मिला। और पिछले छः महीने से पंद्रह परसेंट का रिटर्न है, पिछले एक सालों में फिफ्टी वन परसेंट का रिटर्न है। ये देख के ये पता चलता है कि Market अब पटरी पे वापस आ रही है, आ रही है। पिछले पाँच सालों में भी Market भागता जा रहा और ये ऑल टाइम हाई की तरफ जो है स्टॉक चलना स्टार्ट कर दिया है। अगर केवल एक से दो दिन और तेजी रह गई तो समझो कि मतलब कुछ बड़ा देखने को मिल सकता है यहाँ पर। तो ऐसा क्या कारनामा हो गया है भाई, देखो छः साल के बाद टाटा मोटर बोल रही है कि हम देंगे डिविडेंड, देख सकते हो बताया जा रहा है ट्वेल्व मई को, ठीक है। अब डिविडेंड टाटा मोटर के लिए ये इतना बड़ा, इतना बड़ा मतलब अच्छी खबर कैसे है, देखो समझाइए, मैं आपको बताता हूँ, समझिए। टाटा मोटर ने बहुत ज़्यादा लॉस करना स्टार्ट कर दिया था, बहुत ज़्यादा लॉस, मतलब दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार करोड़ तक का लॉस। तो भाई जब कंपनी लॉस कर रही है तो डिविडेंड कैसे देगी? डिविडेंड का मतलब हो रहा होगा कंपनी सफिशिएंट प्रॉफिट कर रही है और फिर उसके बाद कंपनी के पास एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस की जरूर ज़रूरत नहीं है। ये वो पैसा है जो आपस में मिलके सबको, जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उनको हम बांट दे सकते हैं, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला। तब जाके वो पैसा जो है दिया जाता है, जो कि इसको बोला जाता है फ्री कैश फ्लो। दो तीन टाइप के कैश फ्लो होते हैं, याद रखिएगा। तो ये कौन सा कैश फ्लो होता है? फ्री कैश फ्लो होता है, समझ रहे हो ना। तो अब जाके मतलब ये कंपनी आप लोगों को डिविडेंड निकाल के देने वाली है और ये इतने सालों के बाद है, मतलब कंपनी अच्छा खासा परफॉर्म करने वाली है आने वाले क्वार्टर में। आइए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर हम चलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाओगे तो यहाँ पर आपको बताया जाता है ईयर ऑन ईयर, ठीक है, 22, 21, 20, 19, 18, 17 आपको बताया जा रहा है, ठीक है। तो आइए हम देखते हैं इस कंपनी का नेट प्रॉफिट। तो भाई कंपनी ने 11,000 करोड़ का लॉस, 13,000, 11,000, 28,000, तो देख लीजिए किस कदर कंपनी लॉस करते जा रही है। देख लेते हैं यहाँ से, तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो 2019 से कंपनी बहुत खतरनाक लॉस कर रही है, इतना बड़ा बड़ा लॉस कर रही है कंपनी के, समझो कि कंपनी के पास खुद ही नहीं है पैसे सर्वाइव करने का।
सोच लो, उसके बाद इतने सालों के बाद कंपनी आपको डिविडेंड देने वाली है, मतलब ये है कि आने वाले कुछ साल जो हैं कंपनी के लिए अच्छे होने वाले हैं। डोमेस्टिक और फॉरेन इन्वेस्टर दोनों मेहरबान हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इन्होंने थोड़ा बहुत माल बेच दिया था फॉरेन इन्वेस्टर्स ने थर्टीन परसेंट तक, आज देखो फिफ्टीन परसेंट है। डोमेस्टिक वालों के पास पहले पहले टेन इलेवन परसेंट हुआ करता था, आज देखो सेवनटीन परसेंट से ज़्यादा है, एटीन परसेंट। तो पब्लिक के पास अगर हम देखते हैं तो पहले इनके पास twenty seven, twenty nine percent तक हिस्सेदारी हुआ करता था, ट्वेंटी नाइन परसेंट तक, और आज के रेट में केवल ट्वेंटी परसेंट ही है। सोच लो, पब्लिक से माल खरीदा गया है यहाँ पर। मैरिको कंपनी, पैरासूट ऑयल बनाने वाली कंपनी, आज के रेट में सात आठ परसेंट तक का तेजी था, बहुत मजबूत, मतलब आज के रेट में जो है था स्टॉक ने परफॉर्म किया। पिछले पाँच सालों में, सॉरी पिछले पाँच दिनों में कितना परफॉर्म किया है, सिक्स परसेंट का। और इससे पता चलता है कि आज के रेट में ही ये मतलब जो तेज़ी देखने को मिली है। पिछले एक महीने में भी तो आज हाई मारा गया है, पिछले छः महीने में तो देख सकते हो, पिछले पाँच महीने से जो गिरावट था उसको एक महीने में ही कवर कर दिया। पिछले पाँच सालों की बात कर लेते हैं, यही चीज़ हम यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला था। पिछले पाँच सालों में 71 परसेंट का प्रॉफिट है, कोई दिक्कत की बात नहीं है भाई। Market में बड़े बड़े अच्छे अच्छे स्टॉक गिरे हुए हैं, थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट तक गिरे हुए हैं बड़े बड़े कंपनी। और ये आपको पाँच सालों में अगर सेवेंटी परसेंट का भी रिटर्न निकाल के दे रहा है तो मैं आपको बोलूँगा कोई दिक्कत नहीं है। और अब तो ऐसे लग रहा है जैसे मानो कि ये अपने ऑल टाइम हाई के बाजू में जा सकता है, क्योंकि अगर आप नोटिस कीजिएगा ध्यान से इसको इसको इसको, ये सारी चीज़ों को अगर आप टेक्निकली देखोगे अच्छी तरीके से चार्ट में, तो सबसे बड़ा रैली ये देखने को मिला। अगर ये मान लेते हैं कि कम से कम एक महीने तक और मजबूती के साथ धीरे धीरे भी अगर चलता हुआ नजर आ, आ जाता है तो समझ लो कि ये एक स्टॉक बहुत बड़ा अच्छा परफॉर्म करके दिखाने वाला है। और बोला जा रहा है कि कंपनी ने जो क्वार्टर रिजल्ट परफॉर्म कर दिखाया है ना भाई, ये एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा था। मतलब सब लोग, Market का मानना था, दुनिया का मानना नहीं था, Market का मानना था कि कंपनी 100 करोड़ प्रॉफिट कर लेगी, कोई दिक्कत नहीं, इतना तो है कर लेगी। लेकिन कंपनी ने कर दिखाया 120 करोड़ का प्रॉफिट, तो Market खुश हो गया। यही इसी को बोला जाता है एक्सपेक्टेशन। अगर एक्सपेक्टेशन से कम आता है तो Market इस चीज़ को welcome नहीं करता है, कभी नहीं, Market इस चीज़ को welcome नहीं करता है। तो देखते हैं पिछले साल और इस साल में क्या फ़र्क देखने को मिला है, यहाँ पर आपको बताया जा रहा है। तो पिछले साल इसने जो है कमाया था केवल 2161 और यहाँ पर कमाया 2240 करोड़, ठीक है, थोड़ा सा ज़्यादा पैसा कमाया है। लेकिन लेकिन हुआ क्या कि पिछले साल में कंपनी ने केवल 16 परसेंट का ही मार्जिन कमाया था और इस बार कंपनी ने 18 परसेंट का मार्जिन कमा लिया है। पहली चीज़ तो सेल्स थोड़ा ऊपर ही है भाई, और मार्जिन देख लीजिए परसेंटेज में अगर इसको निकालिएगा तो बहुत ज़्यादा है मार्जिन, और इसी की वजह से भाई यहाँ पर जो इसका नेट प्रॉफिट हो जाता है ये बदल जाता है पूरी तरीके से 257 करोड़ से 300 करोड़।
थ्री हंड्रेड करोड़ है। पिछले साल से कंपनी ने बहुत तगड़ा परफॉर्म किया, हालाँकि पिछले क्वार्टर से थोड़ा सा थोड़ा सा कंपनी पीछे रह गई, लेकिन ईयर ऑन ईयर का परफॉर्मेंस अगर हम देखते हैं तो एक कदम आगे ही है कंपनी। और ऐसी कंपनी भाई जैसे कि इनके पास इनके पास आर एन डी में ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना पड़ता है, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी बहुत मजबूत पोर्टफोलियो देखने को मिलते हैं। इस वजह से प्रमोटर्स काफ़ी अच्छा पैसा छापते रहते हैं। और यहाँ पे देख लीजिए फॉरेन इन्वेस्टर्स डोमेस्टिक वाले और पब्लिक के पास तो बहुत कम ही है, केवल पब्लिक के पास पाँच परसेंट ही है। अच्छे कंपनियों में पब्लिक की हिस्सेदारी कम होती है। और ये अपने ब्रांड को भी बहुत अच्छी तरीके से एडवर्टाइज करके लोगों के सामने रखने की कोशिश करते हैं। इनके पास जो ऑयल है ना, यही इनका मतलब समझो कि बैकबोन है, बैकबोन है। मतलब अगर सफोला की बात करते हैं या पैरासूट की बात करते हैं तो भाई ये प्रोडक्ट तो Market पे चलता ही चलता, बहुत बड़ी मात्रा में चलता है, लोग इसको बहुत अच्छी तरीके से कंज्यूम करते हैं। और इसी के दम पे इनका जो और भी बहुत सारे क्या बोलते हैं, बहुत सारे जो प्रोडक्ट हैं वो लॉन्च कर देते हैं। इनका आर एन डी में पैसा बहुत कम लगता है। क्यों कम लगता है? क्योंकि भाई इनको नए प्रोडक्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है। जो पुराने वाले प्रोडक्ट हैं इनका कोई कंपटीशन नहीं है वहाँ पर। हाँ, कॉम्पिटिटर हैं लेकिन एक अलग लेवल में कॉम्पिटिटर आपको देखने को मिला है। और इसी के दम पे ये बहुत सारे नए प्रोडक्ट भी धीरे धीरे लाने की कोशिश कर रहे हैं और Market में लॉन्च करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि वो सारे इतने सक्सेसफुल नहीं है जितना सफोला और मैरिको पैरासूट ऑयल जो है वो देखने को मिला, लेकिन फिर भी बहुत सारे प्रोडक्ट ये धीरे धीरे लॉन्च करके अपना प्रॉफिट बढ़ा रहे हैं। और ब्रांड एडवर्टाइज़र जो एडवर्टाइज करते हैं ना, तो उनके लिए ब्रांड जो ये होते हैं ना, बॉलीवुड के जो स्टार वगैरह होते हैं ना, तो उनको भी ये काफ़ी अच्छे जो है, जो एक इंसान होता है जो काफ़ी अच्छा जो ब्रांड एम्बेसडर बोलते हैं उसको, ब्रांड एम्बेसडर, तो वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर परफॉर्म करते हैं, ठीक है। उनको भी ये सारी चीज़ें बताया जाता है। और ये कंपनी आपको बताया जा रहा है ग्रॉस मार्जिन वगैरह कितना है और कंपनी का मतलब कि ये जर्नी कहाँ से कहाँ स्टार्ट हुआ है, इंटरनेशनल बिजनेस आपको देखने को मिला, मार्जिन कितना एक्सपेंड किया जा रहा है, ये सारी चीज़ें जो है कंपनी अपने डेटा में ये सारी चीज़ें रिसर्च करती है, देखती है कि हम पहले से कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। और ये अपने एक ब्रांड के दम पे नए नए बहुत सारे ब्रांड जो हैं स्टाब्लिश कर रहे हैं, नए नए ब्रांड देख लो। तो ये है वो चीज़। तो ऐसे कंपनी में अगर आप पैसा लगाते हो तो भाई ये मतलब समझो कि मतलब कैश काउ की तरह माना जाता है। हर साल कुछ ना कुछ आपको एक नॉर्मल रिटर्न निकाल के देखने को मिलेगा, बहुत बड़ा रिटर्न देखने को नहीं मिलने वाला एक ही बार में, लेकिन धीरे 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 अच्छा रिटर्न देखने को मिलता है लंबे समय में। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।